अस्सलाम वालेकुम dear friends, welcome to globe of I C T YouTube channel. इस बार मैं बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आया हूँ और ये जो कैटेगरी है ये कोई कोर्स नहीं है, ये General Category से एक जनरल टॉपिक है और जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग है। Reset Microsoft Windows seven, Windows eight और windows ten password. और ये जो घरों में आम यूज़र्स हैं ये अपने सिस्टम्स अगर उनका पासवर्ड वो भूल जाते हैं तो वहाँ पे इसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो इसको गलत तरीके से बिल्कुल यूटिलाइज़ नहीं करना है। और जो सिस्टम या नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर हैं जो ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं उनकी स्किल में एक एडिशन है। अगर उनको ये माइक्रोसॉफ्ट का जो एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड है वो अगर वो भूल जाते हैं तो उनको रीसेट करने का तरीका अगर नहीं आता तो ये स्किल यहाँ से सीख सकते हैं। तो अब माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का जो एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड है उसको रीसेट करने के लिए हम linux को यूज़ करेंगे। जी हाँ, हम linux को यूज़ करेंगे। इसके साथ ये भी मैं आपको बता दूं, अगर माइक्रोसॉफ्ट में कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, then there is Linux. तो linux उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। चाहे अगर रेस्क्यू का मसला हो, फॉर एग्जांपल विंडो करप्ट हो गई हो तो इम्पॉर्टेंट फाइल्स पड़े हैं उनको निकालना हो, इम्पॉर्टेंट कुछ डॉक्यूमेंट है उनको निकालना हो, कुछ फ़ोटोज़ हैं उनको निकालना हो, वो भी हम linux के साथ कर सकते हैं। लेकिन अगर माइक्रोसॉफ्ट का जो एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड है, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ सेवन हो, एट हो या टेन हो, अगर एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड हम भूल जाएं तो हम linux को यूज़ कर सकते हैं। तो linux का जो भी फ्लेवर आप यूज़ करें उन सब फ्लेवर, उन सब डिस्ट्रोज़ के साथ आप रीसेट कर सकते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में एक डेडिकेटेड डिस्ट्रीब्यूशन है linux का, वो हम यूज़ करेंगे। वैसे तो बहुत सारे डेडिकेटेड हैं इस काम के हवाले से, तो आज जो हम यूज़ करेंगे वो है A I O, all in one, उसको ऑल इन वन कहते हैं। वैसे system rescue भी है, system rescue सी डी के नाम से, उसके थ्रू भी हम कर सकते हैं। लेकिन अगर जनरली कोई भी आप डिस्ट्रीब्यूशन उठाएं linux का, उबंटू हो, लुबंटू हो, सुबंटू हो, कुबंटू हो, फेडोरा हो, सेंटोज हो या मेंटोज हो, ये जो भी हो, आप किसी को भी उठा के अब यही सेम काम कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे हम ऑल इन वन उठाने वाले हैं, aio toolkit.
ये टूल किट बहुत काम आने वाला है सिस्टम एंड नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर को। ऐसी skillful videos and interesting videos मैं बनाता रहूँगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे बिल्कुल नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जो मेरी नए आने वाली वीडियोस हैं वो आप लोगों तक पहुंच सके। You will definitely enjoy to my YouTube channel. सबसे पहले हम गूगल में जाएंगे और all in one tool kit download करेंगे। अच्छा, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, दूसरे नंबर पे आएगी, हम उसको सिलेक्ट करके ऑल इन वन को डाउनलोड करेंगे। और इसकी जो ऑफिशियल मिरर है वो मिरर गीक्स है, मेजर गीक्स है। ये तकरीबन छः सौ अस्सी एम बी का होता है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, छः सौ अस्सी एम बी का होता है। उसके बाद हम रूफस को डाउनलोड करेंगे, रूफस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से। और रूफस तकरीबन one point one M B का होता है। रूफस को डाउनलोड करने के बाद हम रूफस रूफस को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यू एस बी को इंस्टॉल करेंगे Computer में, और वो सिलेक्ट करके पहले हम यू एस बी, ये देखें यू एस बी सिलेक्ट करके अब ए आई ओ वाला I S O image यहाँ पे हम ब्राउज़ कराएंगे। ब्राउज़ करने के बाद हम इसको स्टार्ट करेंगे। अब इस यू एस बी में पहले ही ए आई ओ इंस्टॉल थी, इसलिए थोड़े ये एरर्स हैं, इसका कोई इशू नहीं है, ये स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखें स्टार्ट हो चुका है। अब हम वेट करेंगे, जब ये कम्प्लीटली इसमें बन जाएगा, बर्न हो जाएगा यू एस बी में, तो उसके बाद हम क्या करेंगे, बायोस में सबसे पहले वाला जो ऑप्शन है यू एस बी सिलेक्ट करेंगे बूट में, ताकि ये पहले यू एस बी से बूट हो। जैसे यू एस बी से बूट होगा तो ऑल इन वन सिस्टम आ जाएगा, उसके बाद ही हम पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। अच्छा, इससे पहले इस माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ को कम्प्लीटली शट डाउन करना है, रीस्टार्ट नहीं करना, ये याद रखना है, कम्प्लीटली शट डाउन करना है। उसके बाद भी अगर एरर्स आते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं, तो उसका हल मेरे पास है, मैं वो आपको बता सकता हूँ।
तो सक्सेसफुली हम यू एस बी से लॉगिन हो चुके हैं। आप देख सकते हैं आपके सामने all in one system rescue toolkit है। ये बहुत ही अच्छा टूल किट है। इसमें सिर्फ ये password reset का नहीं है, और भी बहुत कुछ फीचर्स हैं। तो हम आहिस्ता आहिस्ता इनको एक्सप्लोर करेंगे। अब पासवर्ड को रीसेट करने के लिए आप ये देख सकते हैं, यहाँ पे एक फोल्डर है एंटी password reset का। ये डिफरेंट फोल्डर है। ये इसका स्टार्ट बटन है। तो ये एंटी password reset की गाइड है कंप्लीट। तो हम इसको खोल के देखेंगे इसमें क्या क्या स्टेप्स हैं। बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं। इसमें देखें how to reset Windows password, ठीक है। तो इसमें जो आप देखें जो बिल्कुल फर्स्ट ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन में ये कह रहा है कि mount the Windows system partition using disk utility. अब देखें ग्राफिकली यहाँ पे डिस्क यूटिलिटी है, बिल्कुल ऊपर डिस्क के नाम से ट्रैश के सामने। तो उस यूटिलिटी के थ्रू हम जो विंडोज़ वाला जो सिस्टम जिसमें विंडोज़ हमारी इंस्टॉल्ड है, जो जिस ड्राइव में विंडोज़ इंस्टॉल है, उस ड्राइव को हम यहाँ पे माउंट करेंगे। ये देखें तो यहाँ पे ये जो हाँ ये फाइल सिस्टम पार्टीशन टू, ठीक है, एस डी ए टू के नाम से, ये देखें device dev S D A two. अब ये माउंट सेलेक्टेड, ठीक है, डिलीट करें या क्या करें, तो हम इसको माउंट करेंगे। तो ये देखें सक्सेसफुली ये माउंट हो गया। और माउंट कहाँ पे हुआ है, आ, मीडिया एक फोल्डर है उसके अंदर लुबंटू, लुबंटू के अंदर जो है ना ये माउंट हो चुका है। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो ड्राइव माउंट हो गई है उसको टर्मिनल में हम खोलेंगे, ओपन विद टर्मिनल ये करेंगे। यहाँ पे देखें ये two eighty four G B volume, right click करें इसको, ओपन इन टर्मिनल, तो उसी लोकेशन पे ये टर्मिनल खुलेगा जिस लोकेशन पे ये माउंट हुई है, मीडिया लुबंटू और उसके अंदर। अब हम यहाँ पे सी डी विंडोज़ करेंगे विंडोज़ सिस्टम थर्टी टू और कॉन्फ़िग, इसको थोड़ा बड़ा करते हैं, कॉन्फ़िग और इंटर हिट करें। बहुत ही आसान है, कोई इशू नहीं है। अब इसमें हम देखेंगे कि जो सेम एक फोल्डर है वो बहुत इंपॉर्टेंट फोल्डर है विंडोज़ के अंदर, वो है, तो इसमें हम देखेंगे। ये आप देखें सेम फोल्डर है, तो अब इसके थ्रू ही सब कुछ जो भी है password reset होगा, ये याद रखें। ये सेम फोल्डर है। अब हम ये जो कमांड है आप देख रहे हैं, change N T password, change N T password minus I same, ये कमांड हम चलाएंगे, change N T password P W minus I और सेम। अब इसमें जितने भी यूज़र्स होंगे उनकी लिस्ट हमें दिखाएगा पहले, ये आप देखना जो विंडोज़ वाले यूज़र्स। अच्छा, विंडोज़ वाले यूज़र्स को देखने के लिए हम उनको एडिट करेंगे किस यूज़र का हम पासवर्ड जो है ना वो रीसेट करना चाहते हैं। तो इसके लिए एक ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, फर्स्ट नंबर वन, इंटर। यहाँ पे देखें एडमिनिस्ट्रेटर, बाकी सिस्टम के डिफ़ॉल्ट यूज़र्स हैं वो भी यहाँ पे हैं। अब जो मेन है ये आप देख सकते हैं, ये है सिप्टेन। अब हम सिप्टेन का जो पासवर्ड है वो रीसेट करेंगे। उसका पासवर्ड नहीं लग रहा था। अब अब ये कह रहा है कि जो आर I D है वो नंबर जिस जो यूज़र आप जिसका password reset करना चाहते हैं वो यहाँ पे लिखें आर I D उसकी। तो ये ज़ीरो थ्री ई नाइन है सिप्टेन की R I D zero three E nine, ये लिख के इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद देखें बिल्कुल लास्ट में ये ये सिप्टेन सेलेक्ट हो चुका है। तो बिल्कुल लास्ट में देखें कि यूज़र एडिट मेन्यू क्या करना चाहते हैं। पहले नंबर पे क्लियर ब्लैंक यूज़र पासवर्ड, बाकी दूसरे ऑप्शंस हैं, ठीक है, जैसे इसको एडमिनिस्ट्रेटर बनाना या इसको किसी ग्रुप ग्रुप से हटाना या ग्रुप में ऐड करना। तो हम क्या करेंगे, ब्लैंक करेंगे, इसका पासवर्ड बिल्कुल ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पे वन सेलेक्ट करेंगे, इंटर।
अब ये पासवर्ड रिमूव हो गया, फिर भी हम तसल्ली के लिए वन एक बार और हम लिखेंगे। अब हम क्विट करेंगे, क्यों, अब दोबारा से हम क्विट करेंगे। अब जैसे ही क्विट करेंगे तो ये पूछेगा जो भी हमने चेंजिंग की है उसका पूछेगा कि आप वो सेव करना चाहते हैं या नहीं। फिर हम उसको येस करेंगे। You will be asked if there is something to save, Q enter. अब ये देखें राइट हाई फाइल्स जो हमने चेंजिंग की है, ठीक है, पासवर्ड जो ब्लैंक किया था उसके बारे में ये पूछ रहा है, हम कहेंगे येस, that's all. तो जो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर था विंडोज़ में उसका password reset हो चुका है, बिल्कुल ब्लैंक हो चुका है। अब हम यूएसबी अब हम क्या करेंगे, रिबूट करेंगे। अच्छा, रिबूट करने के बाद हम यूएसबी को निकाल देंगे। मकसद जैसे ही रिबूट करेंगे उस टाइम पे हम यूएसबी को बिल्कुल निकाल देंगे ताकि ये दोबारा से यूएसबी से ये जो है ना बूट ना हो। या इसको शटडाउन ही हम करते हैं। शटडाउन करने के बाद यूएसबी निकालेंगे। यूएसबी निकालने के बाद जो है ना जैसे ही विंडोज़ से आएगा तो वहाँ पे बिल्कुल ब्लैंक पासवर्ड होगा।